जय हिंद, आप सबों का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। क्लास ट्वेल्व इकोनॉमिक्स का आज बजट और टैक्स का जो टॉपिक है उसका ऑब्जेक्टिव करा रहे हैं। आप लोग देखेंगे, जो भी क्लास ट्वेल्व के स्टूडेंट हैं उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण है सारे क्वेश्चन को करना। क्लास ट्वेल्व, ठीक है, क्लास ट्वेल्व के जो स्टूडेंट हैं उन लोगों उन लोगों के लिए क्वेश्चन है। देखिएगा, पहला क्वेश्चन है, बजट के संगठक निम्नलिखित में कौन है? थोड़ा देखिए, बजट पहले होता क्या है? बजट होता है आय और व्यय का लेखा जोखा। क्या होता है? आय और व्यय का लेखा जोखा, ठीक है ना। ये जो आय होता है ना, इसी को प्राप्ति कहते हैं। क्या कहते हैं? बजट प्राप्ति। यहाँ जो लिखा हुआ है बजट प्राप्ति और फिर क्या है? व्यय, ये हुआ बजट व्यय। तो एक तरह से बजट में आय और व्यय का लेखा जोखा होता है, यानी कि बजट प्राप्ति और बजट व्यय का लेखा जोखा होता है। जो आय है इसी को हम क्या कहते हैं? प्राप्ति। हाँ, आगे देखेंगे जो बजट प्राप्ति होता है ये भी दो प्रकार का होता है, एक राजस्व प्राप्ति होता है, एक पूंजीगत प्राप्ति होता है। अब बजट व्यय भी जो होता है वो भी दो प्रकार का होता है, एक राजस्व व्यय होता है और दूसरा पूंजीगत व्यय होता है, ठीक है। तो यहाँ पर तो राजस्व व्यय और पूंजीगत व्यय जैसा कुछ नहीं दिया गया, केवल आय और व्यय का यानी कि प्राप्ति और व्यय का हिसाब किताब है, ठीक है। इसलिए इसका सही आंसर होगा ए और बी, यानी सी ऑप्शन। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू में। बजट प्राप्तियों के संगठक निम्नलिखित में कौन है? बजट प्राप्ति के संगठन अभी अभी तुरंत बताए थे। ये जो राजस्व प्राप्ति है दो प्रकार का है, ठीक है ना। आप जो आय लिखे हैं यहां पर आप प्राप्ति भी लिख सकते हैं, ठीक है। क्या लिख सकते हैं? प्राप्ति। कौन प्राप्ति? बजट प्राप्ति। बजट प्राप्ति। तो बजट प्राप्ति जो होता है उसके अंतर्गत क्या आता है? एक राजस्व प्राप्ति आता है और दूसरा क्या आता है? पूंजीगत प्राप्ति। यानी इसका आंसर क्या होगा? सी होगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर तीन में। सरकार के कर राजस्व के अंतर्गत निम्नलिखित में कौन शामिल होता है? देखिए, जो राजस्व प्राप्ति है, ध्यान दीजिएगा, सबसे पहले ये जो जिक्र किए थे बजट प्राप्ति, तो बजट प्राप्ति में क्या बताया आपको? एक राजस्व प्राप्ति होता है और दूसरा पूंजीगत प्राप्ति होता है। राजस्व प्राप्ति क्या है? यहां पर क्वेश्चन नंबर देखिएगा तीन में कह रहा है सरकार के कर राजस्व के अंतर्गत निम्नलिखित में कौन शामिल है, ठीक है ना। तो एक्चुअली राजस्व प्राप्ति जो होता है वो ऐसा प्राप्ति होता है जो सरकार के लिए बोझ नहीं बनता है ना। सरकार के लिए एक तरह से परिसंपत्ति का निर्माण करता है, यानी कि सरकार को जो प्राप्ति हो रही है वो हो रही है, उसको जहाँ से प्राप्त हो रहा है वहाँ लौटाना है, देना है, वापस करना है, ऐसी कोई जवाबदेही नहीं होती है। तो उसी में जैसे होता है आपका टैक्स, क्या होता है? टैक्स। तो टैक्स भी सरकार को जो प्राप्त होता है वो सरकार लौटाने के लिए बाध्य नहीं है, ध्यान दीजिएगा, समझ गए। इसलिए कर को राजस्व प्राप्ति के अंतर्गत रखा गया है। अब कर भी जो होता है उसमें क्या है, आयकर है, निगम कर है, सीमा शुल्क है। हम थोड़ा सा डिटेल में यहाँ पर बात कर दिए कि राजस्व प्राप्ति के अंतर्गत वो सारे प्राप्ति आते हैं जो सरकार के लिए क्या होता है, एक परिसंपत्ति बन जाती है। सरकार के लिए एक तरह से क्या कहें, सरकार उस प्राप्ति को लौटाने के लिए बाध्य नहीं होती है, ठीक है। तो वही राजस्व प्राप्ति होता है, वैसा प्राप्ति जिसको सर, जिसे सरकार लौटाने के लिए बाध्य ना हो। तो उसमें क्या आता है, कर आता है, कर यानी कि टैक्स। तो ये सारे तो टैक्स ही हैं, ये सारे जहाँ से भी प्राप्त हो रहे हैं सरकार को, उसको तो सरकार लौटाएगी नहीं, इसलिए इसका भी आंसर होगा उपर्युक्त सभी, यानी डी। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर चार में, प्रत्यक्ष कर के अंतर्गत निम्नलिखित में किसे शामिल किया जाता है, यानी कि वो टैक्स, वो टैक्स, वो कर प्रत्यक्ष कर कहलाता है जो जिस पर लगता है उसी के द्वारा उसका भुगतान किया जाता है, ठीक है। तो इसमें आयकर, जिस व्यक्ति पर आयकर इनकम टैक्स लगता है वही लौटाता है उस टैक्स को, जिस उपहार कर भी जिसे उपहार मिलता है वही उसका भुगतान करता है टैक्स का, यानी कि इसमें ए और बी दोनों होगा, यानी सी आंसर। और एक चीज आपको और बता दें, ये क्वेश्चन आप बिल्कुल करके जाइएगा, क्योंकि टैक्स से अगर कोई भी ऑब्जेक्टिव में सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनता है तो उसमें यही क्वेश्चन बनेगा, तो आप लोग सबको इस पर ध्यान दीजिएगा। हाँ, एक चीज और ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर तो दो ही ऑप्शन दिया हुआ है, एक आयकर और एक उपहार कर। इसके अलावे भी कुछ कर है जो कि प्रत्यक्ष कर के अंतर्गत आएगा, तो वो कौन आएगा? तो एक आएगा संपत्ति कर, ठीक है, आगे मिलेगा हम दिखा देंगे। एक संपत्ति कर आएगा, दूसरा निगम कर आएगा, ठीक है। तो निगम कर भी आप यहाँ पर शायद था ऊपर में एक जगह था, यह देखिए निगम कर, तो ये निगम कर हुआ, संपत्ति कर हुआ, और यहाँ पर दो दिया हुआ ही है, आयकर और उपहार कर, ये चारों क्या होता है, प्रत्यक्ष कर का उदाहरण होता है। हाँ, और प्रत्यक्ष कर का बोलेगा तो फिर उसमें आपका ये सीमा शुल्क जो दिख रहा है ये हो जाएगा अप्रत्यक्ष कर का, उत्पाद शुल्क हो जाएगा, अभी जो जीएसटी चल रहा है वो सब अप्रत्यक्ष कर में आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पांच में।
इसमें है ऐसे व्यय जो सरकार के लिए किसी परिसंपत्ति का सृजन नहीं करते हैं वो क्या कहलाते हैं? अभी बताए थे, एक जो सरकार का जो बजट व्यय होता है वो दो प्रकार का, एक राजस्व व्यय और एक पूंजीगत व्यय। लेकिन इसमें कह रहा है कि जो परिसंपत्ति का सृजन नहीं करता, यानी कि सरकार खर्च कर रही है लेकिन वो खर्च कुछ एसेट में नहीं कन्वर्ट हो रहा है, ठीक है, तो उसमें जो आपका आंसर आएगा वो ए आएगा। अब देखो हर जगह ए और बी दोनों हो रहा था, यानी सी ऑप्शन सही हो रहा था, लेकिन यहाँ पर नहीं होगा, आप लोग फंसेंगे। हंड्रेड परसेंट आप इस तरह से चलेंगे कि ए और बी होगा या इनमें से सभी होगा तो आप फंस सकते हैं। नाइन्टी परसेंट सही होगा लेकिन टेन परसेंट डाउट में चला जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर राजस्व व्यय हुआ। क्यों हुआ राजस्व व्यय? क्योंकि राजस्व व्यय में कौन व्यय आता है? जैसे वृद्धा पेंशन, कौन पेंशन आएगा? वृद्धा पेंशन, छात्रवृत्ति। ये वृद्धा पेंशन किसी को भी दिया जाता है तो वो एसेट नहीं बन रहा है, बात समझिए। पूंजीगत व्यय जो होगा वो एसेट बनेगा। कैसे बनेगा एसेट? तो पूंजीगत व्यय में जैसे मान लेते हैं कोई फैक्ट्री लग गया, ठीक है, तो फैक्ट्री लग गया, ये पूंजीगत व्यय में आएगा। सड़क बन गया, तो ये एक तरह का एसेट है ना, और इससे सरकार को क्या मतलब, इससे विकास भी होता है, सरकार का कलेक्शन बढ़ता है, और आगे जाकर के अभी खर्च हुआ, आगे टैक्स कलेक्शन होगा। लेकिन यहाँ पर जो खर्च हो रहा है, यहाँ पर कुछ सरकार को मिलने वाला नहीं है, केवल ये वेलफेयर में चला जाता है, ठीक है ना, वेलफेयर स्कीम के तहत ये सब काम किया जाता है, ठीक है, ये भी होना जरूरी है, ये भी जरूरी है, लेकिन इससे कोई एसेट बनने वाला नहीं है, ठीक है। तो जिससे कोई एसेट नहीं बनना वाला, बनने वाला हो वो राजस्व व्यय कहलाता है, और जिससे कोई एसेट बनने वाला हो, परिसंपत्ति का निर्माण हो, ठीक है ना, वो कहलाता है पूंजीगत व्यय। तो इसका सही आंसर होगा ए, ठीक है। यहीं पर क्वेश्चन रहता है कि ऐसे व्यय जो सरकार के लिए परिसंपत्ति का सृजन करता हो तब हो जाता पूंजीगत व्यय, लेकिन यहाँ है सृजन नहीं करता हो, इसलिए हो गया राजस्व व्यय। जो भी स्टूडेंट मेरा क्लास किया होगा डिटेल से, तो हमको नहीं लगता है उसको इसमें कोई दिक्कत होगी, और किसी को थोड़ा सा डाउट भी हुआ होगा तो अभी जो बता रहे हैं तो हमको लगता है कि दोबारा ये सब देखने से आपको समझ में आ रहा होगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर छः में, प्रत्यक्ष कर, ठीक है, इसमें प्रत्यक्ष कर कौन है? देखिए ये फिर बात कर रहे हैं, ये क्वेश्चन बार बार पूछता है, आयकर और उपहार कर प्रत्यक्ष कर है, ठीक है। इसके अलावे अगर संपत्ति कर होता, निगम कर होता, तो वो भी आपका प्रत्यक्ष कर होगा। आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन में। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन, भारत में एक रुपये का नोट कौन जारी करता है? ये भी क्वेश्चन आप लोग करके जाएँगे। एक रुपये का नोट कौन जारी करता है? बहुत लोग ऐसे, अगर पूरा अधूरा जानकारी रहेगा, पूरा जानकारी नहीं रहेगा तो वो भारत का रिजर्व बैंक मारेगा, गलत हो जाएगा, भारत का रिजर्व बैंक नहीं होगा। इसका सही आंसर बी होगा, ठीक है, भारत सरकार का वित्त मंत्रालय। आप देखेंगे एक रुपये के नोट पर जो है वित्त मंत्रालय के जो सचिव होते हैं उसका सिग्नेचर होता है, वित्त सचिव का, ठीक है। और बाकी जो नोट होता है, जैसे पाँच रुपये का नोट हो, दस रुपये का, सौ रुपये का, दो हज़ार रुपये का, पाँच सौ रुपये का, वो सब सारे नोट भारत के रिजर्व बैंक द्वारा छपता है, इसलिए उस पर रिजर्व बैंक के गवर्नर का सिग्नेचर होता है, ठीक है। तो एक रुपया का नोट भारत सरकार का वित्त मंत्रालय और इसके अलावे एक रुपये के नोट के अलावे जितने नोट हैं भारत का रिजर्व बैंक। एक चीज और, जितना कॉइन्स है, सिक्का जिसको कहते हो ना, तो सिक्का भी जो होता है वो भी वित्त मंत्रालय, चाहे चाहे एक रुपये का सिक्का हो, दो रुपये का सिक्का हो, पाँच रुपये का हो, दस रुपये का हो, बीस रुपये का सिक्का हो, वो सारे यानी वित्त मंत्रालय जो होता है यानी भारत सरकार, वो एक रुपये का कागज वाला नोट और बाकी जितना सिक्का, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी आप लोग देखिए। पूंजी बजट शामिल करता है, यानी कि जो बजट होता है सरकार का, इसका इंग्लिश देखिएगा कैपिटल बजट, तो उसमें क्या आता है, ठीक है। एक ऑप्शन दिया है राजस्व प्राप्ति, राजस्व व्यय, दूसरा आता है पूंजीगत प्राप्ति, पूंजीगत व्यय, तीसरा देता है प्रत्यक्ष तथा अप्रत्यक्ष कर। भाई तो बजट में प्राप्ति तो होगा ही, तो प्राप्ति एक राजस्व प्राप्ति, एक पूंजीगत प्राप्ति है, राजस्व व्यय भी है, पूंजीगत व्यय भी है। तो यहाँ पर तो आपका ए भी हो रहा है, बी भी सही हो रहा है। रही बात अब इसमें सी, प्रत्यक्ष कर और अप्रत्यक्ष कर, तो चूंकि आपका जो प्रत्यक्ष कर और अप्रत्यक्ष कर होता है ये एक तरह से प्राप्ति है, यानी कि सरकार का कलेक्शन है, यानी कि पूंजीगत प्राप्ति में आएगा, समझ गए ना, ये जो प्राप्ति है इसी में आएगा, पूंजीगत प्राप्ति में आएगा या राजस्व प्राप्ति में आएगा। तो पूंजीगत प्राप्ति में तो नहीं कहिएगा, राजस्व प्राप्ति में। ये जो प्रत्यक्ष कर और अप्रत्यक्ष कर है इसका मतलब हुआ ये राजस्व प्राप्ति, ठीक है। पूंजीगत प्राप्ति में तो ऋण आता है, ठीक है, या कहीं से कोई उधार लिए वो आता है, या सरकार अपनी परिसंपत्ति को बेच करके, जमीन को बेच करके या कोई फैक्ट्री को बेच करके जो आय प्राप्त करती है वो पूंजीगत प्राप्ति है। लेकिन राजस्व प्राप्ति कौन है? जो टैक्स से आता है, ठीक है, जैसे जीएसटी से आया है, इनकम टैक्स से आया, तो ये तो वही सब चीज़ है ना। ये जीएसटी अप्रत्यक्ष कर में जीएसटी आ जाएगा, अप्रत्यक्ष कर में आपका इनकम टैक्स आ जाएगा, ठीक है। तो एक तरह से ये तीनों होगा। अब दिक्कत यहाँ क्या हो गया, समझ, समझने वाली बात है कि ऑप्शन कर दिया इनमें से कोई नहीं, ध्यान दीजिएगा, इनमें से कोई नहीं, तो ये तो फंसने वाली बात हो गई। तो ये इनमें से कोई नहीं, ये जो ऑप्शन आ गया, इनमें से सभी रहता तो मारते, ए बी सी तीनों हो जाता तब, लेकिन इनमें से तो कोई नहीं है। तो अब देखना है कि पूंजी शब्द यहाँ पर है, इस ऑप्शन में पूंजी नहीं है, इस ऑप्शन में भी पूंजी नहीं है, यहाँ पर पूंजी है, ठीक है, यानी पूंजीगत प्राप्ति और पूंजीगत व्यय, इसलिए इसका सही आंसर बी में चलेंगे। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन में।
निम्नलिखित में कौन सा अप्रत्यक्ष कर है? ठीक है, तो इसमें से उत्पाद कर यानी उत्पाद शुल्क, बिक्री कर, सीमा शुल्क, ये तीनों जो है सो आपका अप्रत्यक्ष कर है। ठीक है, याद रखिएगा, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनेगा। प्रत्यक्ष कर में कौन कौन आता है वो भी करके जाना है, और अप्रत्यक्ष कर में कौन कौन आता है वो भी करके जाना है। देखिए, एक तो आप प्रत्यक्ष कर अगर आता है, हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी जो सजेशन मेरा बना हुआ है, एक तरह से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं दिखा देता हूँ, ये आप देख सकते हैं। देखिए इस बार का जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है उसमें मैंने सेट करके रखा है, प्रत्यक्ष कर तथा अप्रत्यक्ष कर के अंतर को स्पष्ट करें। ठीक है ना, यानी डायरेक्ट टैक्स और इनडायरेक्ट टैक्स में क्या अंतर है। तो प्रत्यक्ष कर का डेफिनेशन कर लेना, अप्रत्यक्ष कर का डेफिनेशन कर लेना, अप्रत्यक्ष कर में कौन कौन सा आएगा उदाहरण, जो आयकर है, उपहार कर है, निगम कर है, और अप्रत्यक्ष कर में जैसे जीएसटी हो गया, उत्पाद कर हो गया, सीमा शुल्क हो गया। तो आपका सब्जेक्टिव भी होगा और ऑब्जेक्टिव भी होगा। इसलिए ये तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रत्यक्ष कर और अप्रत्यक्ष कर, इसका उदाहरण के साथ, एग्जाम्पल के साथ आप लोग करके जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए टेन में। टेन में है, टेन में ध्यान देंगे, निम्नलिखित में से कौन सा व्यय एक पुल के निर्माण में होता है? देखिए कितना मार्केबल क्वेश्चन आया, पुल के निर्माण में होता है। अभी यहां पर दिखाए थे कि पूंजीगत व्यय जो होता है, जिसमें कि जैसे फैक्ट्री बना देना, सड़क बना देना या पुल बना देना, सब एक ही कैटेगरी का चीज़ है ना, तो वो पूंजीगत व्यय कहलाता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन है आपका टेन में कि निम्नलिखित में कौन सा व्यय एक पुल के निर्माण में होता है? तो पूंजीगत व्यय होगा, राजस्व व्यय होगा? नहीं, राजस्व व्यय नहीं होगा, इसका क्या होगा? पूंजीगत व्यय। तो यहाँ भी ए और बी में नहीं जाएंगे, ये फंसाने का प्रयास किया जा रहा है, ध्यान दीजिएगा, ए और बी में नहीं जाएंगे, क्योंकि राजस्व व्यय में आपका वृद्धा पेंशन होता है। अब वृद्धा पेंशन जो होता है ना, वो एक अलग टाइप का चीज़ है, ठीक है, ये वृद्धा पेंशन एक अलग टाइप का चीज़ है, इससे सरकार के लिए या देश के लिए कोई भी परिसंपत्ति का निर्माण नहीं हो रहा है, इससे डेवलपमेंट नहीं होने वाला है, केवल ये वेलफेयर के लिए है, कल्याण के लिए है, ठीक है ना। वेलफेयर हो, सॉरी, कल्याण के अलावे भी कुछ काम करना पड़ता है, जैसे विकास के लिए कुछ करना हो तो उसके लिए पूंजीगत व्यय करना होगा, जिसमें कि सड़क बनाना, पुल बनाना, वैज्ञानिक अनुसंधान होना, आपको फैक्ट्री लगना, स्कूल खुलना, कॉलेज खुलना, अस्पताल खुलना, ये सारी चीज़ें आएंगे आपको पूंजीगत व्यय में। नेक्स्ट क्वेश्चन इलेवन नंबर, विकासशील राष्ट्रों के लिए कौन सा बजट सबसे उपयुक्त होता है? बहुत डिटेल से बताए थे, इसका सही आंसर होगा घाटे का बजट। क्यों होता है, अब इसके लिए मेरा वीडियो बना हुआ है, आप घाटे का बजट, संतुलित बजट, बचत का बजट, इसको आप देख लीजिएगा, क्लियर हो जाएगा। घाटे का बजट सबसे उपयुक्त होता है।
बजट की अवधि क्या होती है? तो एक वर्ष का। बजट एक वर्ष का होता है और फाइव इयर्स प्लान जो होता है यानी पंचवर्षीय योजना वो पाँच साल के लिए होती है। ठीक, आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर तेरह, राजकोषीय नीति के अंतर्गत निम्नलिखित में किसे शामिल किया जाता है? ठीक है, राजकोषीय नीति के अंतर्गत किसे शामिल किया जाता है? देखिए बहुत डिटेल में बात किए थे, एक राजकोषीय नीति और एक होता है मौद्रिक नीति। कौन नीति होता है? मौद्रिक नीति। तो मौद्रिक नीति में वो सारी बातें आती है जो आरबीआई के द्वारा लिया जाता है, जैसे जैसे बैंक दर। याद कीजिए अगर आप लोग क्लास किए होंगे, बैंक दर, सीआरआर, एसएलआर, ठीक है, ये सारे बैंक मौद्रिक नीति में आता है जो रिजर्व बैंक के द्वारा लिया जाता है। और सरकार के द्वारा जो कदम उठाया जाता है वो राजकोषीय नीति में आता है। तो जैसे सार्वजनिक व्यय, सरकार जो सबके लिए खर्च करती है, काम करती है, स्कूल बना देती है, अस्पताल बना देती है, वो सार्वजनिक व्यय में आएगा ना। टैक्स भी सरकार ही लेती है, कर्ज भी सरकार ही लेती है, सार्वजनिक ऋण है यानी कि जो देश के लिए लिया जाता है कर्जा, चाहे भारत के रिजर्व बैंक से सरकार ले या वर्ल्ड बैंक से ले, आईएमएफ से ले या अमेरिका, जापान, जर्मनी किसी से ले, लेकिन सरकार ही लेती है। तो ये सारे आपके होंगे, हो गए राजकोषीय नीति के अंतर्गत, यानी सरकार के अंतर्गत आ गए, इसलिए इसका सही आंसर होगा इनमें से सभी। क्वेश्चन नंबर चौदह, निम्नलिखित में कौन सा सरकार का पूंजीगत व्यय है? हम्म, ध्यान दीजिएगा, पूंजीगत व्यय कौन है? ब्याज का भुगतान, मकान का क्रय, मशीनरी व्यय, इनमें से सभी। देखो इनमें से सभी दिया है। ये सोचने वाली बात है, मकान का किराया सरकार क्यों देगी, मशीन पर सरकार खर्च क्यों की करेगी? इसका ब्याज का जो भुगतान होता है, जैसे सरकार कहीं से कर्जा लेती है तो उसका जो भुगतान करती है तो वो आ सकता है। ऐसे आप इसको व्यक्तिगत में भी लेके चल सकते हैं, लेकिन सवाल है मकान का क्रय है तो सरकार मकान नहीं खरीदती है, इसका सही आंसर होगा ए। ऐसे इनमें से सभी दिया है तो थोड़ा सा बन जाता है, लेकिन हमारे नज़र में जो अभी हमको लग रहा है उसमें ब्याज का भुगतान होना चाहिए। इस क्वेश्चन को आप लोग अगर और कहीं देखना होगा तो देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, बजट में हो सकता है आगम घाटा, वित्तीय घाटा, प्रारंभिक घाटा, सभी, इनमें से सभी, ये ऑप्शन तो सही है। इसीलिए इस सेंस से ये भी यहाँ पर जो अभी बात कर रहे हैं तो ये हो सकता है, ठीक है, इनमें से सभी। लेकिन हमको जो लग रहा है अभी तो वो ब्याज का भुगतान है। क्वेश्चन नंबर सोलह, निम्नलिखित में कौन सा सही है? बड़ा क्वेश्चन है थोड़ा। कुल व्यय और कुल प्राप्तियों का अंतर राजकोषीय घाटा हो सकता है। कुल व्यय और कुल प्राप्ति, अच्छा, कुल प्राप्तियों और ब्याज का भुगतान का, कुल प्राप्तियों और ब्याज भुगतान कर अंतर प्राथमिक घाटा होता है। राजकोषीय घाटा प्राथमिक घाटे और ब्याज भुगतान का योग होता है। इनमें से कोई नहीं, इनमें से सभी रहता तो फिर कोई बात नहीं थी। एक ए ज्यादा उपयुक्त लग रहा है, बी नहीं लग रहा है, सी उपयुक्त लग रहा है, लेकिन सबसे ज्यादा उपयुक्त जो है आंसर वो क्या होगा, सी, क्योंकि राजकोषीय घाटा जो होता है वो प्राथमिक घाटे और ब्याज का योग होता है। अगर आपसे पूछे प्राथमिक घाटा क्या होता है, यानी ये प्राथमिक घाटा बराबर, तो प्राथमिक घाटा का आप लोग याद कीजिए, प्राथमिक घाटा का फॉर्मूला भी होता है, इसका होता है राजकोषीय घाटा, राजकोषीय घाटा माइनस ब्याज का भुगतान, ब्याज का भुगतान, ठीक है। और यदि प्राथमिक घाटा में इस ब्याज के भुगतान को जोड़ देंगे तो फिर राजकोषीय घाटा निकल जाएगा, इसलिए इसका सही आंसर होगा राजकोषीय घाटा, सी नंबर। आते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह। सत्रह में क्या कहता है, बजट सरकार के आय का, आय का ब्यौरा है, आय और व्यय का ब्यौरा है, बिल्कुल सरकार के आय और व्यय का ब्यौरा है, शुरू में ही बताए थे। सरकार की आर्थिक नीति का दस्तावेज है, बिल्कुल सरकार की आर्थिक नीति आपको पता चलेगा बजट से ही। आगे का ऑप्शन देखते हैं, सरकार के नए कार्यक्रमों का विवरण है, बिल्कुल बजट में ही सरकार तय करती है कि हमको क्या-क्या करना है, इसलिए इसका सही आंसर होगा इनमें से सभी। क्वेश्चन नंबर अठारह, असंतुलित बजट में देखिए जो असंतुलित बजट है, पहले बजट क्या है एक बार फिर से बताते हैं। आय और व्यय का लेखा जोखा, आय और व्यय का विवरण, आय और व्यय का विवरण बराबर क्या हो जाएगा, बजट। यानी बजट क्या होता है, आय और व्यय का लेखा जोखा होता है। अब ये बजट भी होता है, एक संतुलित होता है, एक क्या होता है संतुलित, और दूसरा क्या होता है असंतुलित। ध्यान दीजिएगा, एक संतुलित और दूसरा क्या होता है असंतुलित। असंतुलित जो होगा इसका भी दो तरह प्रकार होगा, एक बचत का और एक घाटे का, यानी एक बचत का बजट और एक घाटे का बजट, ठीक है। अब क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, असंतुलित बजट में आय व्यय से अधिक होता है। थोड़ा सा यहाँ देखिएगा, बचत का जो बजट होता है इसमें आय जो होता है, ठीक है ना, वो ज्यादा होता है किससे, व्यय से। जब आय व्यय से अधिक हो तो वो बचत का बजट है। और घाटे का बजट में क्या होता है, आय कम होता है और व्यय ज्यादा होता है। इसका मतलब है कि बचत और घाटे दोनों के बजट में जो आय और व्यय बराबर नहीं होता है। ये केवल संतुलित बजट जो होगा इसमें आय और व्यय बराबर होगा, आय बराबर व्यय, ठीक है। अगर आपसे पूछ दे संतुलित बजट क्या है, तो ऐसा बजट जिसमें आय और व्यय बराबर हो संतुलित बजट है। असंतुलित बजट क्या है, तो जिसमें आय और व्यय बराबर नहीं हो वो असंतुलित बजट होता है, जिसके दो प्रकार हैं, एक बचत का बजट, एक घाटे का बजट। बचत का बजट क्या है, जिस बजट में आय व्यय से अधिक हो, और घाटे का बजट क्या है, जिसमें आय व्यय से कम हो, ठीक है। तो यहाँ जो क्वेश्चन है असंतुलित बजट में आय व्यय से अधिक होता है, ये हो सकता है, क्योंकि आय और व्यय बराबर केवल संतुलित में होता है। आय की अपेक्षा व्यय अधिक होती है, ये भी हो सकता है। घाटा ये दिख नहीं रहा है, हाँ, घाटा ऋण या नोट छापकर पूरा किया जाता है। देखो ये जो किया है कि आय व्यय से अधिक होता है और आय की अपेक्षा व्यय अधिक होता है। देखिए भाई, ये क्वेश्चन में थोड़ा सा एरर है, क्योंकि असंतुलित बजट बोला और हम असंतुलित बजट में बता रहे हैं कि ये दोनों कंडीशन हो सकता है, बचत का भी घाटे का। बचत का होगा तो आय व्यय से अधिक हो जाएगा और घाटे का होगा तो आय व्यय से कम हो जाएगा। तो यहाँ पर ये जो दिया है आय व्यय से अधिक होता है, तो ये भी तो हो सकता है आय व्यय से अधिक होगा, यानी कि ये बचत का बजट है जो कि असंतुलित में ही आएगा। आय की अपेक्षा व्यय अधिक हो जाएगा तो ये घाटे का बजट हो जाएगा, ये भी असंतुलित बजट में आता है। और घाटे का बजट जब होगा तो उस घाटे के बजट को पूरा करने के लिए सरकार ऋण छाप सकती है, सॉरी नोट छाप सकती है, ऋण ले सकती है या नोट छाप सकती है उस घाटे को पूरा करने के लिए। तो ये तो ए बी सी तीनों सही लग रहा है, लेकिन यहाँ दिया बी और सी, तो ऐसा है तो ये क्वेश्चन में थोड़ा सा दिक्कत है। तो हम इसको ऐसा करते हैं, असंतुलित के जगह पर हम कर देते हैं घाटे का बजट। क्या कर देते हैं, घाटे, घाटे का बजट, ठीक है। घाटे का बजट यानी इंग्लिश में भी इस जगह दे देंगे अनबैलेंस की जगह डेफिसिट बजट, ठीक है। तो डेफिसिट बजट जब होगा तो उसमें आपको ये ऑप्शन हो जाएगा बी और सी, यानी कि आय की अपेक्षा व्यय अधिक हो जाएगा, यानी घाटे का बजट हो जाएगा, व्यय अधिक होगा, और उस घाटे को पूरा करने के लिए क्या किया जाएगा, सरकार नोट छाप सकती है या कर्जा ले सकती है। तब इसका आंसर सही होगा बी और सी।
ठीक है। अदरवाइज केवल असंतुलित बजट रहता तो ए और बी ऑप्शन दे करके यहाँ पर ए सही हो जाता, बी सही हो जाता, और यहाँ पर तब ऑप्शन देना चाहिए था ए और बी, ठीक है, तब ये असंतुलित का सही होता है यदि ऑप्शन यहाँ रहता ए और बी, ठीक है। आप समझ गए होंगे, मेरी बात पर ध्यान दीजिएगा और जो नोट्स में है उसको भी आप लोग देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन अप्रत्यक्ष कर है? तो आयकर नहीं होगा, ये प्रत्यक्ष कर है। संपत्ति कर भी प्रत्यक्ष कर है, उपहार कर भी प्रत्यक्ष कर है, इसमें उत्पादन कर, ये होगा अप्रत्यक्ष कर का उदाहरण। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सा प्रत्यक्ष कर का जोड़ा है? यानी कि दो दो कर दिया है हर ऑप्शन में, इसमें प्रत्यक्ष कर में कौन आएगा भाई? उत्पाद शुल्क अप्रत्यक्ष हो गया और ये प्रत्यक्ष हो गया तो ये नहीं होगा। सेवा कर और आयकर, सेवा कर अप्रत्यक्ष हो गया, आयकर प्रत्यक्ष हो गया, ये भी नहीं होगा। उत्पाद शुल्क अप्रत्यक्ष, सेवा शुल्क भी अप्रत्यक्ष, लेकिन यहाँ तो बोल रहा है प्रत्यक्ष कर का, तो संपत्ति कर और आयकर यही है जोड़ा प्रत्यक्ष कर का। क्वेश्चन नंबर 21 में आते हैं, निम्नलिखित में कौन सी राजस्व प्राप्ति नहीं है? राजस्व प्राप्ति यानी टैक्स वगैरह के कैटेगरी में जो भी आता है वो राजस्व प्राप्ति होता है, ठीक है। तो ऋणों की वसूली, विदेशी अनुदान, सार्वजनिक उपक्रमों के लाभ, संपत्ति कर, तो टैक्स भी आएगा आपका राजस्व प्राप्ति में, ठीक। विदेशी अनुदान मिलेगा वो भी आएगा। सार्वजनिक उपक्रमों के लाभ यानी कि रेलवे वगैरह का जो इनकम होता है, बीएसएनएल वगैरह का, एनटीपीसी, कोल इंडिया, ये सब सार्वजनिक उपक्रम में आते हैं, तो इसके द्वारा भी जो प्राप्त होगा राजस्व प्राप्ति ही होगा। टैक्स तो होता ही है। ऋणों की वसूली ये राजस्व प्राप्ति में नहीं आएगा, यानी इसका सही आंसर होगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सा प्राथमिक घाटे का सही माप है? अभी बताए थे, यहां पर ध्यान दीजिए, है ना। प्राथमिक घाटा बराबर राजकोषीय घाटा माइनस ब्याज का भुगतान। तो देखिए ऐसा ही कुछ है यहाँ पर, कह रहा है प्राथमिक घाटे का सही माप, राजकोषीय घाटे और राजस्व घाटे का अंतर नहीं, राजस्व घाटे और ब्याज भुगतान का अंतर नहीं, राजकोषीय घाटे और ब्याज भुगतान का अंतर, यानी राजकोषीय घाटे और ब्याज भुगतान, यानी राजकोषीय घाटा माइनस ब्याज का भुगतान, राजकोषीय घाटा माइनस ब्याज का भुगतान। देखिए राजकोषीय घाटा माइनस ब्याज का भुगतान, वो कहलाता है प्राथमिक घाटा, यानी इसका सही आंसर होगा सी। ठीक है, तो ये कुल मिलाकर 22 क्वेश्चन हम इम्पोर्टेंट आप लोग को बताए, ऑब्जेक्टिव, जो कि जो सीरीज चल रहा है आपको बजट और टैक्स इसका इसी का था। और अगला जो मेरा वीडियो आएगा उसमें हम आप लोग को बताएंगे जो नेक्स्ट टॉपिक होगा वो फॉरेन एक्सचेंज रेट, ठीक है, फॉरेन एक्सचेंज एक्सचेंज रेट और बैलेंस ऑफ पेमेंट, वो कराना जरूरी है, उसको करा देंगे, ठीक है। तब तक के लिए विदा लेते हैं, धन्यवाद।